हलो अब तुम साले घर चले जाते हो हमारी बंदूग कौन साथ करेगा हमको हमारी बंदूग साथ करना पड़ता है नहीं नहीं सारी सारी मत बोलो तुम हमेशा सारी बोलते रहते हो तुमको कर्तूश मगाने के लिए बोला था तुमसे क्या हुआ कर्तूश का दस दिन के अंदर सारी कर्तूश आ जाने चाहिए घर पे बस तुम सुरी मत बोलो हो गया तुमसे मेरा सब कुछ तुम न तो कोई काम करते हो न धाम करते हो कि यहाँ पे हम बंदू को साप करें ठीक चलो चलो रोम चलो ना कला जाना सुभा और मान सिंग भाइए आप आई या यह यह कहां जा रहे आई इसे जा रहे थे अरे आओ भाई या बैठो अच्छा आप बुला रहे तो आ अठे भाई अपे बैटें हो इसे बैटें है अकेलिय को और कया करे भाई कूर्ण सी देब आङसे भी जमीन बैटाई हो का अब का तुमको पाता है हम पांचनों पास बाओंढ़ी ने बलाए में बांचनों है की लो फांखिय से टाद है बडे पाँजी पीदस हो हआज़ बाइट है . और भाई कह बताएं . जब से पिता जे दिल्ली चले गया ना अके लेस सब काम करना पड़ता है . काम करने और बतला अरे इसता जी दिल्ली चले गए न दिल्ली पाता है तुमको कितने दूर है विदोर रहे अरे सौ किलो मीटर है एक हपता लगा जाने में 100 km है साइसि इससे का तुमको का पता है गादे हो का है यह क्वंद सी बात है फिर वग्कॉस कर रहे हुँ हम पातह अब हम को पता है और फिर 100 km है एक हम सब कि दिखाई नहीं दे रहा है तुम को बता हैं तुम को सुने हैं समाज में नहीं दिखाई नहीं दे रहा है तुमारा ना 900 किलोमीटर नहीं 800 किलोमीटर दिल्ली है सहु मतर है के नहीं बात बतातों से बातक चिए थे न हुआ कि 16 धिल्ली ऑपा से बात किये थे आई याई गाड़िस आपा Cherry बेल गारी से जाते हैं तो महीनों लग जाते हैं तो बात करने हमसे बूर्वक बोल रहे हो तुम दिमाग से पैदल हो हम बूर्वक पोड़ी नहीं हो तुम को दिमाग में काम नहीं कर रहा है हमारा दो मरा बनियर काम करता सोक मारा काम करता तो सो कंचे थरह न भाय पने जाके पता कर मैं अपर बाप से फिर भी चार बार बाप हाँ तुमारा खराब हुआ है टिमाग से कोई म करता है हम बेखुप इंद कौप कर रहे ह। अब हम सही बोल रहे हैं तो हम बोले हैं जो किली मिटा तुम बोले नोशो ग्यान प्राव्त करो अब उसे ज्यादा इस नहीं नहीं बता चलो पूछ लेता है किसी से प्षाटेंगे निपाट जब काई का इस बात कर रहा है गधा काई का तेरा दिमाग ख़ाब है इसलिए बुला है चलो किसे पुछा आते हैं आरे कहा चलेगा तुब ता मेरे को चलो कि को कि यूठ पढ़ा है है तुम से भी तुम से थो से परह और ने जापी ≫ पदा है अपने जमाने में एंपास याऊबे अ रही जा मिद है पढ़ते थे भी भसता लाई इसको नीकिठ सौरी ढूंन है कि यह मैं तुमको प्रूप करके दिखा जूँगा कहा पुरूप करें कहा पुरूप करें कि मुझे बता दूप करेंगा चलो कजो सबसे पुछाते हैं दिल्ली 100 किलो मिटर है हम बोले हैं दिल्ली 100 किलो मिटर है हम बोले हैं दिल्ली 100 किलो मिटर है दिल्ली 100 किलो मिटर है हम बोले हैं दिल्ली 100 किलो मिटर है कि से पुछाते हैं चलो बाड़ा का जो अधर पुछाएगा अरक एन वह बाड़िया है एक समस्या लेक्र touchscreen को पता है Suppdolly 119 दूर है और इबोले हैं दिल्ली 90 किलो मिटर दूर है यही समधान आपको करना है अरे हम बोले 900 किलो मीटर है हम बोले 100 किलो मीटर है दिल्ली मानने त्यारी नहीं है गदा कहीं का देखिए यहीं आप लोग जगडा मत करो हम समधान करेंगे इनके पिताजी जाते हैं दिल्ली चार पांच दिन लगता है दिल्ली 100 किलो मीटर है अब लो मानना दिल्ली 100 किलो मीटर दूर है ौआउअ और हम आप डिन तरह परे लागें देखो तुमहारे पिता जी चार दिन लगता जाने में आप दो क्यों किलो मीटर है समझ तो गधा है अब अरे तुम खुद गधे हो यह सही बोल रहा है लड़का अब दिमाग की बत्ती जली लेकिन इनको समझ में नहीं आता यह बंबाई में बैठे हुए अभी तक दिली कितना है हाँ जाओ तुमां जावा राम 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 जाओ गजोदर भाईया यह बताओ हमको दिली तो दूर है फिर आप हमको कहा है मारे अरे भाईया दिली 900 किलो मीटर है वो गधा था ठीक है और यानि कि तुम वो धिमान वो गधा था उस बुद्धिमान आदमी को गधे के साथ में कभी नहीं भीड़ना चाहिए तुमको इसके लिए मारे है कि तुम जो है उस गधे से क्यों बीड़े जब जानते हो तुम तो बुद्धिमान व्यक्ति हो अच्छा आप समझ में आई हमको आगा दाहा से न भीड़े के चाहिए उसे दूरी रहाऊ तो इसके लिए कभी भी एक बुद्धिमान व्यक्ति को किसी गधे के साथ में नहीं बढ़ना चाहिए अगर वो सामने से आ रहा है तो उससे साइड हो जाए अगर वो सामने आ करके आपसे बात कर रहा है तो उसके हां में हां मिला ओ तुम बुद्धिमान थे तुम गधे से भीड़े इसके लिए सजा तुमको मिली शिर्पे सजा इसलिए मिली क्योंकि आप गधे से भीड़े हो बलकि गधे से हां में हां मिलाना था अच्छा अब बास समझ में आई हमको गधा हो तो गधे से बात मत करो उसे साधान रहो हाँ एकदम सही बात है ठीक है अब याद रखना कभी भी किसी गधे से बहस मत करना ठीक है ठीक है राम रामा कर दो कर दो